नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Electrical Engineering in Hindi में। डीसी मशीन को कंटिन्यू करते हैं। तो देखिए, पहला क्वेश्चन है हमारे पास, for a DC machine shunt resistance and armature resistance values are. तो ध्यान रखेंगे मित्रों, जो शंट रेजिस्टेंस है, ठीक है, शंट रेजिस्टेंस, और दूसरा क्या है, एक आर्मेचर रेजिस्टेंस है, ठीक है, आर्मेचर रेजिस्टेंस। तो देखिए, जो शंट रेजिस्टेंस है या जो शंट फील्ड होता है उसमें क्या है, जो फील्ड करंट है, फील्ड करंट वो क्या है, बहुत कम होता है। फील्ड करंट क्या होता है, कम होता है। इस वजह से जो है, जो शंट रेजिस्टेंस है, ठीक है, वो क्या होता है, वो ज़्यादा होता है। ध्यान रखेंगे इस चीज़ को, वो क्या होता है, ज़्यादा होता है, हाई होता है। अब बात करते हैं आर्मेचर रेजिस्टेंस की। तो ध्यान रखेंगे मित्रों, आर्मेचर रेजिस्टेंस बहुत कम होता है, वेरी लो, ठीक है, और ये जो है लेस देन वन ओम होता है, ठीक है, हमने बहुत बार इस चीज़ को बताया हुआ है, लेस देन वन ओम होता है, ठीक है, वेरी लो। आर्मेचर रेजिस्टेंस बहुत कम होता है। जो फील्ड का रेजिस्टेंस है या जो शंट फील्ड का रेजिस्टेंस है वो क्या होता है, हाई होता है। ध्यान रखेंगे इस चीज़ को। तो आंसर क्या बनेगा, आंसर हमारा बनेगा बी वाला, हाई। पहले शंट दे रखा है, शंट रेजिस्टेंस हाई होगा और आर्मेचर रेजिस्टेंस लो, तो बी वाला हमारा क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा, ठीक है। तो सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि Telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे जो है एमसीक्यू प्रैक्टिस होता है, और साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, dc generator has, ji DC generator क्या होता है, उसका कैरेक्टरिस्टिक्स कैसा होता है, इसको कैरेक्टरिस्टिक्स के द्वारा समझना पड़ेगा कैसा कैरेक्टरिस्टिक्स होता है डीसी शंट जनरेटर का। तो ध्यान रखेंगे मित्रों, जो डीसी शंट जनरेटर का कैरेक्टरिस्टिक्स होता है वो होता है स्लाइटली ड्रूपिंग कैरेक्टरिस्टिक्स, ठीक है। कैसा कैरेक्टरिस्टिक्स होता है, स्लाइटली ड्रूपिंग कैरेक्टरिस्टिक्स होता है, ठीक है। और यही इसीलिए जो है इसको जो है parallel, parallel operation, parallel operation में प्रीफर क्या किया जाता है, शंट जनरेटर को प्रेफर किया जाता है, शंट जनरेटर को प्रीफर किया जाता है। आप सभी लोगों को पता होगा शंट जनरेटर प्रेफर किया जाता है पैरेलल ऑपरेशन के लिए। और क्यों प्रीफर किया जाता है, इसका कारण यही है क्योंकि ये जो है क्या रखता है, ड्रूपिंग कैरेक्टरिस्टिक्स रखता है। और मित्रों एक और बात ध्यान रखेंगे, जो डीसी सीरीज जनरेटर है, जो सीरीज जनरेटर है, डीसी सीरीज जनरेटर जो है वो राइजिंग कैरेक्टरिस्टिक्स रखता है, ठीक है। वो कैसा कैरेक्टरिस्टिक्स रखता है, राइजिंग कैरेक्टरिस्टिक्स रखता है, ध्यान रखेंगे इस चीज़ को। नेक्स्ट देखते हैं, Which one of the following generators is used for charging batteries. ठीक है, तो चार्जिंग बैटरीज के लिए कौन सा जो है जनरेटर यूज़ किया जाता है, तो एप्लीकेशन ध्यान दीजिएगा, डीसी जनरेटर और डीसी मोटर का एप्लीकेशन आपको बहुत बढ़िया से तैयार कर लेना है, याद कर लेना है। तो ध्यान रखेंगे इस चीज़ का, चार्जिंग बैटरीज के लिए क्या यूज़ होता है, शंट जनरेटर यूज़ कर होता है। <clears throat> बात करते हैं आपका जो है सेपरेटली, तो ध्यान रखेंगे separately, separately excited, separately excited generator जो होता है वो कहाँ यूज़ किया जाता है, वो जो है इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रोप्लेटिंग और इलेक्ट्रो रिफाइनिंग, ठीक है, इलेक्ट्रोप्लेटिंग और इलेक्ट्रो रिफाइनिंग में यूज किया जाता है, ठीक है। और सीरीज जनरेटर का बता देते हैं, सीरीज जनरेटर तो ध्यान रखेंगे सीरीज जनरेटर का यूज़ कहाँ किया जाता है, बूस्टर्स ऑन डीसी फीडर्स, ठीक है, बूस्टर्स के रूप में यूज़ किया जाता है। Constant, constant current generator, constant current generators for welding generator, ठीक है, वेल्डिंग जनरेटर के लिए कांस्टेंट करंट जनरेटर के रूप में यूज़ किया जाता है। आर्क लैंप्स में, ठीक है, आर्क लैंप्स में, और हमने बताया आर्क वेल्डिंग में कौन सा, डिफरेंशियल कंपाउंड जनरेटर, ठीक है। और बात की जाए आप शंट की, तो ध्यान रखेंगे शंट जनरेटर का यूज़, ये पहला वाला तो सही है, बैटरी, बैटरी चार्जिंग के लिए यूज़ करते हैं, ध्यान रखेंगे इस चीज़ को। शंट जनरेटर कहाँ यूज़ करते हैं, बैटरी चार्जिंग के लिए यूज़ करते हैं, ध्यान रखेंगे। ऑर्डी, ordinary, ordinary lighting, ordinary lighting purpose के लिए भी जो है क्या यूज़ करते हैं, डीसी शंट जनरेटर यूज़ करते हैं। बात करते हैं क्यूमुलेटिव, ठीक है, क्यूमुलेटिव कंपाउंड की, क्यूमुलेटिव कंपाउंड जनरेटर की, क्यूमुलेटिव कंपाउंड जनरेटर का यूज़ कहाँ करते हैं, तो ध्यान रखेंगे transmit energy, transmit energy over long distance, transmit energy over long distance, ठीक है, transmit energy over long distance. अब बात करते हैं डिफरेंशियल कंपाउंड की, ठीक है, डिफरेंशियल कंपाउंड, डिफरेंशियल कंपाउंड जनरेटर की तो हमने बताया है इसका कहाँ यूज़ होता है, एक ही एप्लीकेशन है, वो क्या है, आर्क वेल्डिंग। ठीक है, यही एग्जाम में आता भी है, आर्क वेल्डिंग में डिफरेंशियल कंपाउंड जनरेटर यूज़ किया जाता है। तो ध्यान रखिएगा ये सारा जो है dc generator का एप्लीकेशन मैंने बता दिया है, ठीक है, इसको याद कर लीजिए। नेक्स्ट देखते हैं, the dummy coils in DC machine is use to. तो देखिए डमी कॉइल्स का आ गया क्वेश्चन, और पिछली वीडियो में भी ये मैंने बताया था डमी कॉइल्स, डमी इसका नाम ही है डमी, इसका कोई भी काम नहीं है, केवल और केवल मैकेनिकल बैलेंस प्रोवाइड करने के लिए यूज किया जाता है। तो पहला दे रखा है eliminate reactance voltage, eliminate armature reaction, bring about mechanical balance of the armature, eliminates eliminate harmonics developed in the machine. तो ध्यान रखेंगे क्या होगा, सी वाला होगा मैकेनिकल बैलेंस के लिए, bring about the mechanical balance of the armature, armature के मैकेनिकल बैलेंस को प्रोवाइड करने के लिए क्या किया जाता है, डमी कॉइल यूज किया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, When a DC series motor is connected to AC supply, the power factor will be low because of. ठीक है, जब डीसी सीरीज मोटर को जो है एसी सप्लाई से कनेक्ट करते हैं तो पावर फैक्टर लो होता है। क्यों लो होता है, यही कारण पूछ रखा है। तो ध्यान रखेंगे मित्रों, जब डीसी से कनेक्ट करेंगे, जो है एसी से कनेक्ट करेंगे तो क्या आ जाएगा, इंडक्टेंस आ जाएगा। इंडक्टेंस आप सभी लोगों को पता होता है, inductive reactance XL is equal to होता है टू पाई एफ एल। अब ध्यान दीजिएगा, अब जो है जब एसी आ जाएगा तो जो है इंडक्टेंस आ जाएगा। अब ये जो है इंडक्टेंस क्या करेगा, ये बढ़ जाएगा, क्योंकि डीसी रहता तो फ्रीक्वेंसी जीरो होती, तो रिएक्टेंस क्या होता, जीरो होता। अब यहाँ से इंडक्टेंस जो है बढ़ गया, रिएक्टेंस जो है क्या है वो बढ़ गया, तो रिएक्टेंस बढ़ने से क्या होगा, इम्पीडेंस भी क्या होगा, बढ़ जाएगा। तो आप सभी लोगों को पता है cos phi is equal to होता है आर बाई जेड, यानी पावर फैक्टर क्या होता है, आर बाई जेड होता है। जो इम्पीडेंस हो गया बढ़ गया तो पावर फैक्टर क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। पावर फैक्टर क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। ध्यान रखेंगे इस चीज़ को। तो क्या होगा, high inductance of the field and armature circuits, inductance की वजह से क्या होगा, पावर फैक्टर लो हो जाएगा। तो ध्यान रखेंगे फील्ड और आर्मेचर सर्किट के इंडक्टेंस की वजह से क्या होगा, वो जो है पावर फैक्टर लो हो जाएगा। इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, the speed of a DC shunt motor is required to be more than full load speed, this is possible by F L मतलब फुल लोड स्पीड। कैसे पॉसिबल होगा, ठीक है, तो आप सभी लोगों को ये पता होगा N is directly proportional to E B by phi.
आप सभी लोगों को पता होगा फ्लक्स को कम करेंगे तो क्या होगा, स्पीड जो है बढ़ जाएगी, स्पीड क्या होगी, बढ़ जाएगी। और फ्लक्स कम कब कैसे होगा, फील्ड करंट को क्या कर दें, कम कर दें, फील्ड करंट को कम कर देंगे तो क्या हो जाएगा आपका फ्लक्स जो है घट जाएगा। फील्ड करंट कम करने से क्या होगा, फ्लक्स कम हो, हो जाएगा, फ्लक्स कम होगा तो स्पीड क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। तो ध्यान रखेंगे इसका आंसर क्या होगा, reducing field current. Field current को कम कर देंगे तो जो है फुल लोड से भी ज़्यादा जो है क्या होगा, स्पीड हो सकता है। ठीक है, फील्ड करंट को कम करने का मतलब है फ्लक्स को कम करना, फील्ड करंट कम करेंगे तो फ्लक्स क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, as the load is increases the speed of a DC shunt motor will. तो ध्यान रखेंगे लोड इंक्रीज करने का क्या मतलब है, लोड इंक्रीज करने का मतलब है करंट को इंक्रीज करना। ठीक है, आर्मेचर करंट को इंक्रीज करना। ठीक है, ध्यान रखिएगा इस चीज़ को। तो देखिएगा N is directly proportional to क्या होता है, ई बी बाई फाई, आप सभी लोगों को पता होगा। अब देखिए जो मोटर में टर्मिनल वोल्टेज होता है E B, V is equal to E B plus I A R A होता है। ठीक है, यही होता है। अब यहाँ ध्यान दीजिएगा जो ई बी आएगा यहाँ से, ये क्या आएगा, V minus I A R A आएगा। ठीक है, यही जो है ई बी रख देते हैं यहाँ पे, V minus I A R A by phi. ठीक है, ध्यान रखेंगे। अब देखिएगा मित्रों, ये जो फाई है, फाई क्या होता है आप सभी लोगों को पता होगा, शंट, शंट मोटर के लिए जो फ्लक्स होता है वो क्या होता है, कांस्टेंट होता है। फ्लक्स क्या होता है, कांस्टेंट होता है। तो हम कह सकते हैं speed directly proportional to V minus I A R A होगा। अभी अभी हमने बताया है जो लोड इंक्रीज करने का क्या मतलब है, आर्मेचर करंट को इंक्रीज करना। आर्मेचर करंट इंक्रीज हो जाएगा तो क्या होगा, स्पीड क्या होगा, कम हो जाएगा। हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, स्पीड कम हो जाएगा। और मित्रों ध्यान रखेंगे, हमने ये भी बताया है जो आर्मेचर रेजिस्टेंस है वो क्या है, लेस देन वन ओम है, तो इसकी वैल्यू भी क्या आएगी, बहुत कम आएगी, तो स्पीड भी क्या होगा, बहुत कम रिड्यूस होगा। ठीक है, तो आंसर क्या होगा, डी वाला, रिड्यूस स्लाइटली। ठीक है, आप लोगों को समझ में आ गया होगा आई होप। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the variable loss in a DC shunt machine is. ठीक है, वेरिएबल लॉस के बारे में पूछ रखा है, iron loss, shunt field loss, armature copper loss, friction and windage loss. देखिए आयरन लॉस सभी लोगों को पता होगा, ये तो कांस्टेंट होता है। शंट फील्ड लॉस तो बताइए, अभी अभी हमने बताया है जो जो शंट का जो फ्लक्स होता है शंट मशीन में वो क्या होता है, कांस्टेंट होता है। फ्लक्स क्या होता है, कांस्टेंट होता है। तो बताइए जो फील्ड करंट भी क्या होगा, कांस्टेंट ही होगा, तभी तो फ्लक्स कांस्टेंट है। यानी जो आई स्क्वायर आर होगा वो क्या होगा, कांस्टेंट वैल्यू होगी, ठीक है। इसलिए ये भी क्या है, शंट फील्ड में होने वाला लॉस भी क्या है, कांस्टेंट है। आप ध्यान रखेंगे फ्रिक्शन और विंडेज लॉस भी क्या होता है, कांस्टेंट लॉस ही होता है, ठीक है। फ्रिक्शन और विंडेज लॉस क्या होता है, ये भी कांस्टेंट होता है। बचा एक ही armature copper loss. Armature copper loss क्या होता है, वो लोड के जो है वेरी करने से क्या होगा, वो जो है वेरी करेगा। कॉपर लॉस क्या होगा, लोड के वेरी करने से वेरी करेगा, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे आर्मेचर कॉपर लॉस ही क्या है, ये वेरिएबल लॉस है। बाकी सब क्या है, iron loss, shunt field loss और फ्रिक्शन एंड विंडेज लॉस, ये कांस्टेंट लॉस हैं, ठीक है। तो इस फ्रिक्शन और विंडेज लॉस को जो है मैके दोनों को मिला करके मैकेनिकल लॉस भी बोला जाता है। तो ध्यान रखेंगे इस चीज़ को, मैकेनिकल लॉस, ठीक है। और आयरन लॉस में आप सभी लोगों को पता होगा ईडी करंट लॉस और हिस्टेरिसिस लॉस। नेक्स्ट देखते हैं, in case of DC shunt motors the regenerative braking is employed when the load when the load, अब लोड का कैरेक्टरिस्टिक्स पूछ रखा है। तो सबसे पहले तो समझिएगा ब्रेकिंग होता क्या है, ठीक है। ब्रेकिंग तो आप सभी लोगों को पता होगा, मोटर को जो है रोक देना वही क्या है, ब्रेकिंग है। मोटर को स्टॉप कर देना वही क्या है, ब्रेकिंग है। तो ब्रेकिंग कितना प्रकार का होता है तो आप सभी लोगों को बता दें, जो है एक होता है आप सभी रीजनरेटिव ब्रेकिंग, ठीक है, रीजनरेटिव ब्रेकिंग, और एक है क्या आपका डायनामिक ब्रेकिंग, डायनामिक ब्रेकिंग, और एक है आपका प्लगिंग, ठीक है। सभी के बारे में बता रहे हैं थोड़ा थोड़ा। जो रीजनरेटिव ब्रेकिंग है ये कब होगा, ध्यान रखेंगे, रीजनरेटिव ब्रेकिंग तब होगा जब back EMF, back EMF is greater than supply voltage. जब बैक ईएमएफ क्या होगा, सप्लाई वोल्टेज से ज़्यादा हो जाएगा। और मित्रों ध्यान रखेंगे सप्लाई वोल्टेज से ज़्यादा बैक ईएमएफ कब होगा, जब क्या होगा आपका जो आर्मेचर करंट का डायरेक्शन क्या होगा, रिवर्स होगा, ठीक है। आर्मेचर करंट का डायरेक्शन क्या होगा, रिवर्स होगा। इस कंडीशन में होगा क्या, जो मोटर रहेगा वो कैसा जो है रन करेगा, जनरेटर के रूप में, ठीक है। ऐसा कब होगा, मोटर कैसे रन करेगा, जनरेटर के रूप में। जो है आप देखिए जब बैक ईएमएफ ज़्यादा हो जाएगा सप्लाई वोल्टेज से तो क्या करेगा वो जो है सप्लाई लेने के बजाय क्या करेगा, सप्लाई देने लगेगा, मतलब रीजनरेट करने लगेगा। इसीलिए इसका नाम क्या है, रीजनरेटिव ब्रेकिंग है, ठीक है।
अब आइए देखते हैं डायनामिक ब्रेकिंग के बारे में। तो देखिएगा डायनामिक ब्रेकिंग में सबसे पहले क्या करते हैं, ये जो है सप्लाई से डिस्कनेक्ट कर देते हैं। क्या करते हैं, मोटर को सप्लाई से डिस्कनेक्ट कर देते हैं और एक ब्रेकिंग रेजिस्टर लगाते हैं, किसके क्रॉस, आर्मेचर के क्रॉस। ठीक है, आर्मेचर के क्रॉस क्या करते हैं, एक ब्रेकिंग रेजिस्टर लगाते हैं आरबी। और क्या करेंगे, इसमें भी क्या होगा, मोटर जो होगा क्या करेगा, मोटर भी क्या करेगा, वो जनरेटर की तरह रन करने लगेगा। ठीक है, जब जो है सप्लाई को डिस्कनेक्ट कर देंगे, मोटर अब आपका घूमता ही रहेगा। अब उसके क्रॉस क्या करेंगे, तुरंत जो है आरबी लगा देंगे, जो है ब्रेकिंग रेजिस्टर लगा देंगे, तो मोटर क्या करेगा, वो जनरेटर की तरह जो है वो जो कितना होगा जो है वो जो है वेस्ट हो जाएगा। ठीक है, एक तरह से आप ध्यान रखेंगे। प्लगिंग के बारे में देखते हैं। देखिए प्लगिंग में क्या होगा, जो है प्लगिंग में क्या करते हैं, सप्लाई को रिवर्स कर देते हैं। ठीक है, सप्लाई को क्या करते हैं, रिवर्स कर देते हैं। जब आप सप्लाई को रिवर्स कर देंगे तो होगा क्या, जो टॉर्क होगा वो भी क्या हो जाएगा, रिवर्स हो जाएगा। और जब टार्क रिवर्स हो जाएगा तो स्पीड क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। जब टार्क ही रिवर्स हो गया तो स्पीड क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। अब ये जो है धीरे धीरे स्पीड क्या हो जाएगी और मोटर क्या हो जाएगा, धीरे धीरे स्टॉप हो जाएगा, रुक जाएगा। ठीक है, सप्लाई को रिवर्स किया, टॉर्क क्या हो गया, रिवर्स हो गया, और जो है स्पीड कम हो जाएगी और मोटर क्या हो जाएगा, रुक जाएगा। अब आते हैं इस क्वेश्चन के ऊपर। In the case of DC shunt motor the regenerative braking is employed when the load has, तो ध्यान रखेंगे has overhauling characteristics. Overhauling characteristics इसका आंसर होगा ओवरहॉलिंग कैरेक्टरिस्टिक्स। तो ध्यान रखिएगा मित्रों, क्या होता है ओवरहॉलिंग का मतलब समझिएगा, जो है ओवरहॉलिंग जैसे मान लीजिए कोई लोड होता है, कोई लोड है, ओवरहॉलिंग कैरेक्टरिस्टिक का मतलब ये है जो मोटर जो है रन करता है ना, मोटर की नॉर्मल स्पीड से अगर ज़्यादा मोटर रन कर रहा है जो है, तो उसका मतलब जो है जो लोड है वो आपका कैसा है, ओवरहॉलिंग कैरेक्टरिस्टिक्स का है। इस कंडीशन में क्या होगा, जो बैक ईएमएफ हो जाता है वो सप्लाई वोल्टेज से ज़्यादा हो जाएगा, तो ऐसे कंडीशन में रीजनरेटिव ब्रेकिंग क्या हो जाएगा, जो है रीजनरेटिव ब्रेकिंग जो हो जाएगा वो जो है आपके लिए सही रहेगा। ठीक है, ध्यान रखेंगे इस चीज़ का। ठीक है, dynamic braking is very effective if the DC motor is, ठीक है, डीसी मोटर जो है कौन सा डीसी मोटर रहेगा जब डायनामिक ब्रेकिंग जो है उसके लिए बहुत ही प्रभावी होगा। Series excited, shunt excited, separately excited या क्यूमुलेटिव कंपाउंड एक्साइटेड एक्साइटेशन। तो ध्यान रखेंगे आप सभी लोगों को बता दें जो डायनामिक ब्रेकिंग है इन सभी के लिए लग सकता है, ध्यान रखेंगे, चाहे वो सीरीज हो, शंट हो, क्यूमुलेटिव हो, डिफरेंस, क्यूमुलेटिव हो, सेपरेटली हो। ध्यान रखने वाली बात ये है कि जो है ये पूछा है वेरी इफेक्टिव, यानी सबसे अधिक प्रभावी किस में होगा, तो ध्यान रखेंगे सबसे अधिक प्रभावी होगा आपका किसमें, सेपरेटली एक्साइटेड में। तो ध्यान रखेंगे इस चीज़ को, सेपरेटली एक्साइटेड में जो है डायनामिक ब्रेकिंग बहुत ही ज़्यादा प्रभावी होता है। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आपका कोई सवाल और सुझाव हो तो नीचे कमेंट कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और टेलीग्राम पर भी जुड़ जाइए। Thank you very much.